गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो चलिए जान लेते हैं मार्केट में हम किस प्रकार काम कर सकते हैं। देखिए मार्केट बिल्कुल मिडल में ओपन हुआ। कहाँ मिडल में ओपन हुआ है? यहाँ पे जिसने बाइंग किया है उसके down side stop loss available है और यहाँ पे जिसने सेलिंग किया है उसके upper side stop loss available है। देखिए यहाँ पे जिसने सेलिंग किया है उसका प्रॉफिट तो मार्केट ने कुछ कम कर दिया है, लेकिन अभी भी वो थोड़ा सा सेफ महसूस कर रहा है क्योंकि मार्केट में उसने अच्छा सेल ऑफ देखा था। तो अभी क्या करेगा, वो थोड़ा सा वेट कर सकता है। तो इस लेवल के आसपास उसका अगर मार्केट प्रॉफिट कम कर देता है तो मे बी हम एक शॉर्ट की पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन उसके लिए हमें क्या देखना पड़ेगा, प्राइस एक्शन को समझना पड़ेगा कि एक पर्टिकुलर पॉइंट को एक प्राइस एक्शन किस प्रकार टच कर रहा है। अगर वहाँ पे लगे कि वहाँ पर एक, एक बीयरिश मोमेंटम आ सकता है तभी वहाँ पे पोजीशन बनाई जा सकती है। अदरवाइज अगर मार्केट कंटिन्यू करना चाहता है तो मे भी जा सकता है। लेकिन कभी कभी ऐसा भी देखा गया है कि जब दोनों साइड स्टॉप लॉस अवेलेबल होते हैं मार्केट के पास तो मार्केट थोड़ा सा वोलाटाइल बिहेवियर भी करता है। तो हमारा जो ज़्यादा फोकस रहेगा वो चार्ट के ऊपर रहेगा, जो न्यू चार्ट बनेगा, क्योंकि स्टॉप लॉस तो दोनों ही साइड अवेलेबल है। तो अभी मार्केट का ओपन होने का वेट करेंगे, उसके बाद जब मैं पोजीशन बनाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा मैं यहाँ पे क्या सोच रहा हूँ कि मैं इसलिए यहाँ पे पोजीशन बनाऊंगा। तो वेट करते हैं। तो चलिए हम यहाँ पे पहले पोजीशन बना लेते हैं, उसके बाद मैं आपको रीजन एक्सप्लेन करूँगा। थोड़ा सा ये ब्रेकआउट आ तो रहा है, अगर ये थोड़ा सा और भी कंटिन्यू करे तो हमारे लिए और भी अच्छा होगा। लेकिन पहले मैं एक पोजीशन बना लेता हूँ, अगर ये तेज़ी का मोमेंटम भी कर सकता है डाउन साइड का, क्योंकि मुझे पुट साइड की पोजीशन बनानी है, क्योंकि यहाँ पे एक ब्रेकआउट्स वगैरह बनता हुआ नजर आ रहा है और मार्केट में डाउन साइड स्टॉप लॉस अच्छे खासे अवेलेबल है, तो हमें पोजीशन तो बनाना ही है पुट साइड का। अब देखिए मैं आपको रीज़न एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहला रीज़न तो यही है, सिंपल साइज का ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है। अब देखिए मार्केट धीरे धीरे यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, धीरे धीरे बाइंग साइड को मौका दे रहा है कि मुझे बाय करो बाय करो। अब देखिए यहाँ पे पोजीशन यहाँ पे पुट साइड की बनाई जा सकती थी, लेकिन उतना सेफ नहीं था। आप बेस को समझिए, मार्केट का जो प्राइस एक्शन है उसको आप समझिए। यहाँ पे धीरे धीरे ट्रेड करने लगा और फिर ये मोमेंटम आया, तो वहाँ पे इतना कॉन्फिडेंस बन नहीं पाता। लेकिन यहाँ पे देखिए अब बायर को टेम्पटिंग कर रहा है मार्केट। अब अपर साइड तो कोई स्टॉप लॉस अवेलेबल है नहीं, क्योंकि मार्केट में जो सेलिंग करके बैठे हैं वो काफ़ी दूर है मार्केट के पास, आसपास ही नहीं है। लेकिन मार्केट ने यहाँ पे धीरे धीरे मोमेंटम करके, ये तो मुझे बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंस देता है मार्केट के अंदर। जब धीरे धीरे ऐसे ऐसे ट्रेड करके भागता है ना और मुझे एक अच्छा एंट्री, कोई ब्रेकआउट, देखिए आप जस्ट इस प्रकार मत समझ लीजिए प्राइस एक्शन को, जब धीरे धीरे मोमेंटम करेगा तो मार्केट अपसाइड नहीं जा सकता। वो एक पर्टिकुलर सिचुएशन होती है। अगर वहाँ पे ऐसा मुझे मोमेंटम नजर आ रहा है और down side stop loss available है, तब वहाँ पे मैं एक पोजीशन बनाता हूँ। ऐसे नहीं कि डायरेक्टली मार्केट के अंदर कूद गया। तो इस प्रकार आप थोड़ा सा समझिए कि मैं प्राइस एक्शन आपको क्या समझाना चाहता हूँ। केवल आपने एक मेरे बातों को ऐसे ले लिया कि वही प्राइस एक्शन है, वो गलत हो जाएगा कि मैंने आपको कहा कि छोटी छोटी कैंडल। अब आप छोटी छोटी कैंडल को किस प्रकार डिफाइन करोगे?
आप देखिए टाइम देखो मार्केट ने कितना लिया यहाँ पे कि मार्केट धीरे धीरे ट्रेड करा। अब मुझे इसमें कोई लेना देना नहीं होता, एक कैंडल बड़ी बन जाती, फिर धीरे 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 फिर एक कैंडल बड़ी बन जाती, तो उसमें मुझे कोई तकलीफ नहीं थी कि मार्केट, मैं सोचूंगा कि यहाँ पे मार्केट ने टाइम स्पेंड किया है तो बायर को अच्छा खासा यहाँ पे टाइम मिल गया। अपर साइड कोई स्टॉप लॉस अवेलेबल है नहीं, तो डाउन साइड ही मार्केट को जाना चाहिए। इसने ब्रेकआउट भी दे दिया है तो यहाँ पे मेरी एक पोजीशन बन जानी चाहिए। तो इस प्रकार आपको थिंकिंग लानी है। जस्ट मैंने आपको जो बात का वही प्राइस एक्शन आपको नहीं समझाना। तो अब सेकंड पोजीशन भी हम बना लेते हैं क्योंकि मार्केट में मोमेंटम हमें मिल सकता है साथ के साथ में। तो 600 क्वांटिटी यहाँ पे हम फिर से बाय कर लेते हैं, उसके बाद हम थोड़ा वेट करेंगे। तो अभी हमारा कुछ लॉस ही नज़र आ रहा है आपको, लेकिन ज़्यादा चिंता वाली बात है नहीं। मार्केट अगर मोमेंटम करेगा, थोड़ा सा इसको डाउन साइड आने दीजिए, उसके बाद आप मोमेंटम देखिए किस प्रकार का आपको मिलेगा। तेज़ी का मोमेंटम मिलना चाहिए क्योंकि वो स्टॉप लॉस का मोमेंटम होगा। अभी थोड़ा सा मार्केट यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, अगर ये थोड़ा सा और भी अपसाइड निकल जाएगा तो मे भी कंटिन्यू कर सकता है। एक छत्तीस पाँच सौ का लेवल आसपास है, क्या पता मार्केट वहाँ से रिएक्शन दिखाना शुरू करे। तो इस प्रकार के काफ़ी आपको नज़रिए मिल सकते हैं मार्केट के अंदर, लेकिन आपको पोजिशन किस बेस के ऊपर बनानी है वो केवल और केवल आपके ऊपर डिपेंड होता है। आप किस प्रकार के प्राइस एक्शन को देखते हैं, किस प्रकार आप प्राइस प्राइस एक्शन के ऊपर ट्रेड करने वाले हो, एक लेवल के ऊपर ट्रेड करने वाले हो, कैंडल स्टिक के ऊपर ट्रेड करने वाले हो, एक पैटर्न के अकॉर्डिंग ट्रेड करने वाले हो, वो केवल और केवल आपकी थिंकिंग पे डिपेंड करेगा। दूसरा, आपको केवल ये बता सकता है कि आप इसके ऊपर इस प्रकार ट्रेड कर सकते हो, लेवल के ऊपर इस प्रकार ट्रेड कर सकते हो, लेकिन आप किसके लिए वेट कर रहे हो। देखिए सभी चीज़ों को एक साथ नहीं सीखा जा सकता, आपको एक को मास्टर करना पड़ेगा, फिर धीरे धीरे आप दूसरी चीज़ों को भी आप सीख सकते हो आसानी से। तो अभी हमारे अकॉर्डिंग ही मोमेंटम आ रहा है तो चलने देते हैं, होल्ड करते हैं पोजीशन। ज़्यादा मार्केट में हमें अब आवश्यकता नहीं है चिंता करने की, क्योंकि मार्केट हमारे साइड मोमेंटम करना चाहिए। क्योंकि आपको ये नज़र आ रहा है ना, ये जो नज़रिया है ये जब आपको समझ में आ गया तब मार्केट में आपको प्रॉफिट बनाने से कोई नहीं रोक सकता। लेकिन उसके लिए एंट्री अच्छी होनी चाहिए। एंट्री अच्छी किस प्रकार करोगे, आपको पता होना चाहिए कि मार्केट अगर मुझे टारगेट देगा तो मिनिमम ये तो दे ही देगा, उसके बाद देखिए मार्केट यहाँ पे रुकने वाला तो है नहीं, फिर और कंटिन्यू कर जाएगा, तो सौ डेढ़ सौ पॉइंट आपको मिल जाएंगे, उसे में आपको निकल जाना चाहिए। अब अगर मैं ये ऑफ करके बैठूँ कि मैं वन थाउजेंड मार्केट से निकल जा निकालूंगा तो मे बी मैं भी एनालिसिस ऐसा ना कर पाऊँ। तो आपको एनालिसिस है वो आपको टारगेट होता है, वो एक प्रैक्टिकल टारगेट होना चाहिए जो आपको ऑलमोस्ट एवरी डे अचीव कर, कर सको आप। ऐसे नहीं कि आप ऐसे टारगेट रख दिए तो थोड़ा सा मार्केट में तेजी का मोमेंटम आया तो प्रॉफिट लॉस वगैरह देख लेते हैं, अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया, मुझे तो उम्मीद नहीं थी इतनी कैंडल के अंदर इतना प्रॉफिट हो गया। तो अब थोड़ा सा प्रॉफिट इंक्रीज कर देते हैं। वैसे तो मेरा टारगेट इतना था कि मैं सिक्सटी, सिक्सटी सेवन के अराउंड ही मैं अपना प्रॉफिट रखूं, लेकिन अब टारगेट इतना आसानी से अचीव हो गया तो थोड़ा सा हम और भी वेट कर लेते हैं। तो मोमेंटम जब मिल जाए तो अच्छी बात है। अब देखिए मोमेंटम ये तेजी का हो गया तो मुझे यहाँ तक तो वेट करना ही चाहिए। मुझे लगता है कि मार्केट यहाँ तक तो आ ही जाना चाहिए। अगर फिर से रिवर्सल करे, करने का चांसेस ही नहीं है, मुझे नहीं लगता कि मार्केट यहाँ से रिवर्सल कर पाएगा, क्योंकि ये जो बायर है ना, थोड़ा सा इनको जो ये लेवल बनाया मार्केट, इसको तोड़ के भागेगा ना, फिर इनके बायर के थोड़ा सा वो लगेगा कि मुझे मेरा स्टॉप लॉस खा सकता है, तब बायर में भी भाग सकते हैं। तो अभी थोड़ा वो वेट कर रहे हैं मार्केट का, तो देखते हैं मार्केट में आना चाहिए। अभी थोड़ा सा रिकवर कर रहा है। वैसे तो हमारा टारगेट मैं आपको बता देता हूँ कि हमारा इतना ही टारगेट था जितना आपने देखा अभी सिक्सटी सिक्सटी फाइव का अराउंड, सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड हम टारगेट लेने वाले थे। लेकिन अब प्राइस एक्शन इस प्रकार का बन गया कि हम मार्केट में वेट कर सकते हैं। तो कभी-कभी क्या करते हैं कि हम दूसरी पोजीशन बना लेते हैं, दोबारा से अपॉर्चुनिटी मिलती है। मैं इस प्रकार गेम नहीं खेलना चाहता मार्केट के अंदर, मैं उसी पोजीशन के अंदर जितना चाहता हूँ उतना ही खेलना चाहता हूँ, क्योंकि एक पोजीशन बना ली, अब दोबारा दोबारा अगर मैं पोजीशन बनाऊंगा तो मे भी मेरा माइंडसेट मुझे खराब कर दे, क्योंकि आपका माइंड है ना ज़्यादा देर तक काम नहीं करता। पंद्रह बीस मिनट तक आप अच्छे से काम कर सकते हो, फिर आपको थोड़ा सा ब्रेक लेना पड़ेगा, फिर दोबारा आप रिफ्रेश हो जाओगे, तब आप मे भी एक सेकंड पोजीशन बना सकते हो। तो अभी चलने देते हैं, अच्छा खासा मोमेंटम आ गया है, ऑलमोस्ट हम टारगेट अचीव कर चुके हैं। टारगेट ही है हमारा जहाँ पे ये ट्रेड कर रहा है मार्केट, लेकिन ये हमारा टारगेट तब होता जब हमें मोमेंटम नहीं मिलता। अब जब हमें मोमेंटम मिल गया मार्केट के अंदर तो हम थोड़ा सा लंबा वेट करेंगे, थोड़ा सा प्रॉफिट को भी इंक्रीज करेंगे, क्योंकि मार्केट में हमारे पास चॉइस अवेलेबल है। अगर चॉइस नहीं होती तो मार्केट में मैं यहाँ पे एग्जिट ले लेता, अगर यहाँ पे आसपास आकर ये मुझे प्रॉफिट नज़र आ रहा होता तो मैं भी मैं निकल जाता। लेकिन अभी हमारे पास मोमेंटम मिलने की उम्मीद है, अगर ये ज़्यादा ही रिवर्सल वगैरह होने लगेगा तब मैं एक प्लान बना सकता हूँ कि मुझे कहाँ पे एग्जिट लेना है। लेकिन अकॉर्डिंग टू प्राइस एक्शन ये जाना नहीं, जाना नहीं चाहिए मार्केट। तो यहाँ पे हमारा एक लेवल लगा देते हैं ताकि हमारे आसानी हो बाद में समझने की कि मार्केट में हम कहाँ पे हम ट्रेड करने को पसंद कर रहे थे, क्योंकि अगर इसको डिलीट करेंगे तो ये चला जाएगा। तो अभी यहाँ पे होल्ड करते हैं। अब सेकंड अगर अपर साइड की बात करें तो ये भी एक अपर साइड का भी आपको पता होना चाहिए कि मार्केट अप साइड जाएगा तो कितना जा सकता है, तो ये लगा देते हैं। अगर इससे ऊपर जाएगा मार्केट तो मे भी थोड़ा सा और कंटिन्यू करने लगे, फिर मार्केट का मूड अलग है। लेकिन यहाँ पहले इसको टच करना चाहिए, उसके बाद अप साइड या डाउन साइड जाएगा। तो अभी हम थोड़ा वेट करते हैं, फोर्टी थर्टी फाइव के अराउंड अपना प्रॉफिट चल रहा है, होल्ड करते हैं पोजीशन को। तो यहाँ पे देखिए अपना जो पोजीशन में प्रॉफिट है वो थ्री थाउजेंड फोर थाउजेंड नेगेटिव में चला गया। कभी हमें प्रॉफिट नजर आ रहा है, कभी लॉस नजर आ रहा है। आप कहोगे सर आप पोजीशन क्यों नहीं काट रहे, क्योंकि मैंने डबल टाइम टारगेट यहाँ पे अचीव कर लिया, लेकिन फिर भी मैं पोजीशन को काट नहीं, नहीं रहा हूँ, क्योंकि मुझे इस लेवल को टच करना चाहिए मार्केट। जब तक इस लेवल को टच नहीं करेगा तब तक मैं अपनी पोजीशन को काटना पसंद नहीं करूँगा, मार्केट चाहे कितना ही वोलाटाइल हो जाए, क्योंकि मैं प्राइस एक्शन को प्रेफरेंस देता हूँ। जब तक मार्केट प्राइस एक्शन को फॉलो नहीं करेगा तब तक मैं मार्केट में अपनी पोजीशन को नहीं काटने वाला। इस लेवल को टच करना चाहिए, इवन इसका ब्रेकडाउन भी देना चाहिए, तब मैं अपनी पोजीशन को डेफिनेटली काट दूंगा। अब मुझे चाहे कितना भी प्रॉफिट नजर आ जाए मैं नहीं काटने वाला जब तक इस लेवल को टच नहीं करेगा। लेकिन अगर मेरा लॉस चलने लगता है तो मैं जो मैंने डिसाइड किया था उसमें निकल जाऊंगा, क्योंकि अब मैंने डिसाइड कर रखा है कि प्रॉफिट तो जो मिलेगा तो वो तो मुझे लेना ही लेना है मार्केट के अंदर, तब मैं प्राइस एक्शन को फॉलो करूंगा। लेकिन अगर लॉस चलने लगता है तो मैं मेरे लॉस को फॉलो करूंगा।
तो चलिए चार्ट में आप प्राइस एक्शन समझ लीजिए कि मान लेते हैं आपको यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन नजर आ रहा है अपर साइड से और एक डाउन साइड से आपको ट्रेंड लाइन नजर आ रहा है, और आपको यहाँ पे डिसाइड करना है कि मुझे पुट साइड में जाना है या call साइड में जाना है। देखिए आपको किस प्रकार डिसाइड करोगे, आपको पहले यहाँ पे चार्ट ना यहाँ से देखना शुरू करना पड़ेगा कि मार्केट ने यहाँ से क्या किया और फिर यहाँ पे सपोर्ट के आसपास आया, फिर धीरे धीरे मार्केट मोमेंटम किया। तो यहाँ पे क्या किया, जो call बाइंग करते हैं या जो मार्केट के अंदर बाई करते हैं उनको ट्रैप किया। उसके बाद मार्केट ने उनको थोड़ा सा नेगेटिव साइड का मोमेंटम किया, लेकिन मार्केट ने फिर से धीरे धीरे मोमेंटम किया, फिर से ट्रैप करने की कोशिश की और यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन का फॉर्मेशन किया और एक अपर साइड से भी एक ट्रेंड लाइन बनाया हुआ है। लेकिन आपको किस साइड में जाना है आप किस प्रकार डिसाइड करोगे। अब देखिए पर्टिकुलर अगर मैं इस बात करूं कि अगर मुझे call साइड में जाना होता तो मुझे किस प्रकार का प्राइस एक्शन मिलता तो मैं call साइड में चला जाता। यहाँ पे एक देखिए एक लेवल बनाया है मार्केट ने, अगर इस लेवल का अच्छे से ब्रेकडाउन देकर यहाँ पे होल्ड करके एक ब्रेकडाउन देकर फिर कंटिन्यू करता तो फिर मैं मान सकता था कि मार्केट अपसाइड जाने वाला है। लेकिन मार्केट ने क्या किया, यहाँ पे एक लेवल बना दिया, उसके बाद एक रेजिस्टेंस बना दिया, तो ये कहीं ना कहीं मार्केट टेम्पटिंग करा है call बायर को, धीरे धीरे ट्रेड करा है। तो जब इसका ब्रेकडाउन होगा, थोड़ा सा किसी ने भी पैसा यहाँ पे लगा दिया तो कंटिन्यू मोमेंटम तेजी का आ सकता है। अब देखिए ये जो ब्रेकआउट आपको नजर आ रहा है वो फॉल्स होने वाला है, मार्केट फिर से रिवर्सल करने वाला है। क्यों, आपको कैसे नजर आएगा कि मार्केट में ये जो आपको लेवल नजर आ रहा है यहाँ पे जिसने भी बाइंग किया मार्केट उसके स्टॉप लॉस खाएगा। तो चलिए अब हम चार्ट को समझ लेते हैं। थोड़ा सा मैंने इसको चेंज किया, जो ट्रेंड लाइन आपको यहाँ पे बनाई हुई थी मैंने उसको यहाँ पे लगा दिया है, क्योंकि मैं समझना चाहता हूँ कि दूसरे लोग यहाँ पे किस प्रकार काम कर रहे होंगे। तो मार्केट में कुछ लोगों ने इस प्रकार का एक एंगल बनाया होगा कि मार्केट में उनको ये वाला ब्रेकआउट नजर आया होगा, तो उसके बाद उन्होंने बाइंग की साइड की पोजीशन बनाई होगी। तो मार्केट डेफिनेटली इनका ब्रेकआउट, ये जो आपको आया है ब्रेकआउट, इनका तो स्टॉप लॉस खाने वाला है, और अगर इनका स्टॉप लॉस खाता है तो हमारी जो पोजीशन बना रखी है पुट साइड की, वहाँ पे हमें मोमेंटम मिल जाएगा, क्योंकि मार्केट देखिए काफ़ी साइडवेज हो गया है। तो अगर साइडवेज के बाद अगर मोमेंटम मिलेगा तो तेज़ी का मोमेंटम मिल सकता है, क्योंकि दोनों ही साइड अच्छे खासे स्टॉप लॉस यहाँ पे अवेलेबल हो गए हैं। और अगर मैं मानता हूँ अगर मार्केट यहाँ से अपसाइड निकलेगा तो एक कंटिन्यू अपसाइड का भी मोमेंटम आ सकता है, लेकिन यहाँ पे डाउन साइड जाने के चांसेस ज़्यादा है, क्योंकि फर्स्ट टाइम इसने अपसाइड ब्रेकआउट दिया है। तो इस प्रकार का एंगल काफ़ी लोगों ने यहाँ पे बनाया होगा। तो अगर ऐसा होता है तो हमें मार्केट में प्रॉफिट होने वाला है, अदरवाइज अगर यहाँ से मार्केट कंटिन्यू करने लगा तो हमें लॉस भी हो सकता है। तो अभी हमारी पोजीशन लॉस में आ गई है, लेकिन ज़्यादा चिंता वाली बात है नहीं, मार्केट को जाना नहीं चाहिए। अगर जाता है तो कहीं ना कहीं गलत साबित कर रहा है हमें। अकॉर्डिंग टू देखिए अब प्रॉफिट लॉस वाली तो बात रही नहीं, अभी तो हमें प्राइस एक्शन को समझना कि हम कितना ज़्यादा एक्यूरेट हो सकते हैं अकॉर्डिंग टू प्राइस एक्शन। तो जो भी चल रहा है उसको चलने देते हैं, होल्ड करते हैं। तो यहाँ पे देखिए अपना जो पोजीशन है दोबारा से प्रॉफिट देने लग गया है और मार्केट में देखिए एक मोमेंटम आपको मिला हुआ है यहाँ पे। तो जब तक इसको होल्ड करा है यहाँ पे इस लेवल को जब तक आएगा नहीं तब तक हम नहीं निकालने वाले। तो जो भी मोमेंटम आ रहा है वो तेज़ी का मोमेंटम तो आपको पता ही है क्यों आ रहा है, इसमें तो ज़्यादा आपको समझाने की आवश्यकता नहीं है। तो अभी चलने देते हैं, मार्केट में एक मोमेंटम कैप्चर करके हम निकलेंगे। 85 अपना प्रॉफिट चल रहा है, तो यही हमें उम्मीद थी और मार्केट ने वही हमारे अकॉर्डिंग करना शुरू कर दिया। तो अभी अच्छा खासा मोमेंटम आ गया, तो इस लेवल को टच करने से पहले भी निकाल सकते हैं, क्योंकि हमने जो प्रॉफिट डिसाइड किया था उससे हमें कुछ ज़्यादा ही मिल रहा है। तो अभी थोड़ा सा मार्केट अगर रिवर्सल वगैरह तो नहीं कर पाएगा, लेकिन हम अमाउंट ऑफ अच्छा प्रॉफिट लेके निकल सकते हैं। 89 के अराउंड अपना प्रॉफिट फिर से चलने लग गया। होल्ड करते हैं, अगर ये लेवल टच करेगा, अब इतना वेट कर लिया तो इस लेवल को क्या निकालेंगे, अब तो इस लेवल को टच करने के बाद ही अपनी पोजीशन को निकालेंगे। तो यहाँ पे देखिए अपना टारगेट ऑलमोस्ट अचीव हो गया, जो हमने टारगेट डिसाइड किया था, जो हमने प्राइस एक्शन को सोच समझ कर जो लेवल लगाया था वो भी हमें डिसाइड हो गया। तो पहले हम अपनी पोजीशन को काटना शुरू कर देते हैं ताकि मार्केट ज़्यादा हमारा प्रॉफिट कम ना करे, क्योंकि मार्केट में हमने प्राइस एक्शन को फॉलो किया, उसको समझा। आप देखिए मार्केट कितना अच्छा यहाँ से मार्केट ने फिर से रिवर्सल दिखाना शुरू कर दिया है, तो इसको निकाल देते हैं। अभी हमें देखिए ज़्यादा चिंता नहीं होती। अब हमारा जो प्रॉफिट था 1,27,000 के आसपास चला गया था और अभी हमारा प्रॉफिट 92 ही हम बुक कर पाए हैं। लेकिन आप सोचिए ना, हमने किस प्रकार प्राइस एक्शन को ऑब्जर्वेशन किया, उससे होता क्या है, मुझे उससे कॉन्फिडेंस मिलता है कि मैं प्राइस एक्शन को समझ पाता हूँ। अगर मैं ऐसा करता कि डायरेक्टली दोबारा से प्रॉफिट होकर निकल जाता तो मैं दोबारा से इस प्रकार पोजीशन को हैंडल नहीं कर पाता। अब मुझे पता चलेगा कि मार्केट इस प्रकार काम करता है, तो दोबारा से अगर ऐसा मोमेंटम मुझे मिलता है फ्यूचर में तो मैं तब भी वहाँ पे होल्ड कर पाऊंगा।